ऑडियो वन, पुस्तक मित्र भाव बढ़ाने की कला। टॉपिक, मित्रता की आवश्यकता। मनुष्य सामाजिक प्राणी होने के कारण अपने आप में पूर्ण नहीं है। मेंढक का बच्चा जन्म लेने के बाद अपने आप अपने बाहुबल से अपना जीवन यापन कर लेता है, परंतु मनुष्य का बच्चा बिना दूसरे की सहायता के एक दिन भी जीवित नहीं रह सकता। उसे माता पिता की, वस्त्रों की, मकान की, चिकित्सा की आवश्यकता होती है। यह चीज़ें दूसरों की सहायता पर ही निर्भर हैं। बड़े होने पर भी उसे भोजन, वस्त्र, व्यापार, शिक्षा, मनोरंजन आदि की जिन वस्तुओं की ज़रूरत पड़ती है, वे उसे दूसरों की सहायता से ही प्राप्त होती हैं। यही कारण है कि मनुष्य सदा ही दूसरों के सहयोग का भिखारी रहता है। यह सहयोग उसे प्राप्त न हो तो उसका जीवन निर्वाह होना कठिन है। अपना अस्तित्व स्थिर रखने के लिए मानव प्राणी, जो कि अन्य प्राणियों की अपेक्षा बहुत कमज़ोर है, दूसरों का सहयोग लेता है और उन्हें अपना सहयोग देता है। रुपए को माध्यम बनाकर इस सहयोग का आदान प्रदान समाज में प्रचलित है। एक आदमी अपने एक दिन के समय एवं श्रम से तीस सेर लकड़ी जमा करता है। दूसरा मनुष्य एक दिन के समय एवं श्रम से मिट्टी के दो घड़े बनाता है। अब घड़े वाले को लकड़ी की ज़रूरत है और लकड़ी वाला घड़े चाहता है तो आधी लकड़ी वह घड़े वाले को दे देता है और घड़े वाला अपना एक घड़ा लकड़ी वाले को दे देता है। दूसरे शब्दों में इस परिवर्तन को यूँ भी कह सकते हैं कि आधे आधे दिन का समय एक ने दूसरे को बदल लिया। चीज़ों को यहाँ से वहाँ ले जाने की कठिनाई के कारण श्रम या समय को रुपयों में परिवर्तन किया जाने लगा। इससे लोगों को सुविधा हुई। बीस सेर लकड़ी को बीस रुपए में बेच दिया, अर्थात एक दिन के श्रम को बीस रुपए से बदल लिया। यह बीस रुपया एक मनुष्य के दिन का श्रम है। दूसरे मनुष्यों का श्रम भी इसी प्रकार रुपयों में परिवर्तित होता है और फिर इन रुपयों से जो चीज़ें खरीदी जाती हैं, वह चीज़ें भी समय का ही मूल्य हैं। इस प्रकार श्रम, वस्तु, रुपया, ये तीनों चीज़ें तीन रूप में दिखाई देते हुए भी वस्तुतः एक ही पदार्थ हैं। दुनिया में रुपए से मनोवांछित सामग्री मिल सकती है। इसका अर्थ यह है कि हम अपना श्रम दूसरों को देते हैं और दूसरे अपना श्रम हमें देते हैं। इस लेन देन से ही दुनिया का कारोबार चल रहा है। अर्थात यूँ कहिए कि एक दूसरे के सहयोग से सुदृढ़ आधार पर संसार की समस्त प्रणाली टिकी हुई है। यदि यह प्रणाली टूट जाए तो मनुष्य को फिर आदिम युग में लौटना पड़ेगा। गुफाओं में नंग धड़ंग रहकर कंदमूल फलों पर निर्वाह करना पड़ेगा। वर्तमान समय तक हुई सारी प्रगति का लोप हो जाएगा। शीर्षक, धन अर्थात श्रम का परिवर्तन।
सहयोग भली भांति प्रचलित है। वह हमारे जीवन का एक अंग बन गया है। अपने श्रम एवं धन के बदले में हम विद्वानों, डॉक्टरों, वकीलों, वक्ताओं, इंजीनियरों, कलाकारों, मजदूरों का सहयोग जितने समय तक चाहें उतने समय तक ले सकते हैं। इसी प्रकार इच्छित वस्तुएँ भी मनचाही मात्रा में ले सकते हैं। यह सहयोग प्रणाली व्यक्तिगत आवश्यकताओं के आधार पर चलती है। इस प्रणाली से हम सब अपना जीवन धारण किए हुए हैं और सांसारिक कार्य चला रहे हैं। जीवन यापन में परस्पर सहयोग की धन के आधार पर एक प्रणाली बन गई है। इससे बहुत हद तक जीवन क्रम चल भी जाता है, परंतु जो वस्तुएँ पैसे के परिवर्तन से प्राप्त हो सकती हैं, केवल मात्र उनसे ही मनुष्य की तुष्टि नहीं हो सकती, क्योंकि धन भौतिक पदार्थ है, उससे भौतिक वस्तुएँ ही प्राप्त होती हैं। मनुष्य को जितना भाग भौतिक है, उससे कहीं अधिक भाग आध्यात्मिक है। उसे आध्यात्मिक वस्तुएँ भी चाहिए। आत्मीयता एक ऐसा आध्यात्मिक पदार्थ है जिसका मूल्य भौतिक पदार्थों से असंख्य गुना है। मनुष्य उसे सबसे अधिक चाहता है, उसकी सबसे अधिक इच्छा करता है और उसे ही प्राप्त करके वह तृप्त होता है। जिन व्यक्तियों में आपस में आत्मीयता का भाव रहता है, उनमें एक दूसरे के लिए असाधारण आकर्षण रहता है। एक दूसरे का हित चाहते हैं, समृद्धि चाहते हैं, उन्नति चाहते हैं, सुख चाहते हैं, सहायता के लिए तैयार रहते हैं, भूलों और कमजोरियों को उदारतापूर्वक सहन कर लेते हैं तथा मुसीबत के वक्त अपनी प्यारी से प्यारी वस्तु यहाँ तक कि प्राण तक देने को तैयार रहते हैं। रुपए से चीज़ें मिल सकती हैं, आत्मीयता नहीं मिल सकती। वैश्या का रूप यौवन और हाव भाव पैसे से खरीदा जा सकता है, पर पतिव्रता पत्नी की सी वफादारी और आत्मीयता विपुल संपत्ति देकर भी नहीं खरीदी जा सकती। बड़े बड़े दिमाग पैसे के लिए अपनी सेवाएँ दे सकते हैं, किंतु आंतरिक वफादारी कितनी ही संपत्ति देने पर भी नहीं मिल सकती। चापलूस, खुशामदी, मधुरभाषी, ठग या भांड प्रकृति के दरबारी लोग धनियों की तौंद के आसपास जोक की तरह चिपके रहते हैं और अपना स्वार्थ सिद्ध करते रहते हैं। पर जब स्वार्थ सिद्धि में बाधा आती है, कोई लाभ नहीं होता, तो जैसे मरे बैल को छोड़कर कलीले भाग जाते हैं, वैसे ही वे भी भाग जाते हैं। लाभ की आशा में विघ्न पड़ना यही एक कारण नीच पुरुषों के लिए शत्रुता का बहुत बड़ा कारण बन जाता है। आत्मीयता एक ऐसा आध्यात्मिक सात्विक पदार्थ है जो राजसिकता या तामसिकता से लाभ या भय से प्राप्त नहीं हो सकता।
दो हृदयों का जहाँ एकीकरण होता है, जहाँ सच्चे हृदय से दो मनुष्य आपस में आत्मभाव, अपनापन स्थापित करते हैं, वहाँ मैत्री का बीज जमता है। जब किसी मनुष्य को यह पूरी तरह विश्वास हो जाता है कि अमुक मनुष्य सच्चे रूप से मेरे प्रति आत्मीयता रखता है, मेरी कमजोरियों को जानते हुए भी उदार दृष्टिकोण रखता है, मेरी उन्नति में सहायक, सुख दुख में साथी और आपत्ति में ढाल तलवार बनकर काम देता है तो उसके प्रति अंतस्थल में प्रेम उत्पन्न होता है। दो हृदयों में एक दूसरे के प्रति आत्मीयता होना ही मैत्री है। ऐसी मैत्री इस लोक की एक बहुमूल्य संपत्ति है। जैसे धन, विद्या, स्वास्थ्य, चतुरता, कीर्ति इस लोक की प्रधान संपत्तियाँ हैं, वैसी ही मैत्री भी एक बहुमूल्य संपत्ति है। मैत्री की महिमा अपार है। दूध और पानी की मैत्री प्रसिद्ध है। एक दूसरे को अपने में घुला मिला देते हैं। सुदामा और कृष्ण की मित्रता प्रसिद्ध है। सत्संग एक प्रकार की मैत्री है। गुरु और शिष्य आपस में मित्र ही तो होते हैं। सत्संग की महिमा गाते गाते शास्त्रकार थकते नहीं। यह महिमा में सत्संग उन्हीं में होता है जिनके हृदय में आपस में एक हो। मित्रता बहुत बड़ी आकर्षण शक्ति है। वह दो व्यक्तियों को जोड़कर एक कर देने में बढ़िया सीमेंट का काम करती है। धनी धन को और मानी मान को पाकर प्रसन्न होता है। कलाकार को कलामय वस्तुएँ देखने में रस आता है। इंद्रियाँ अपने अपने विषय भोगों में संतुष्ट रहती हैं। आत्मा को भी अपना स्वजातीय चाहिए। जब कोई आत्मा किसी दूसरी आत्मा का स्पर्श या आलिंगन करती है तो दोनों में असाधारण आनंद उत्पन्न होता है। एक अनुपम तृप्ति का अनुभव होता है। अमुक व्यक्ति मेरा सच्चा हितु है, आड़े वक्त काम आएगा, मेरे लिए उसके मन में सच्चा आदर एवं आत्मभाव है। इस कल्पना से मनुष्य के अंतःकरण में एक उल्लास, आनंद, संतोष एवं साहस का आविर्भाव होता है। निर्जीव वस्तुएँ एक और एक मिलकर दो होती हैं, परंतु दो सजीव आत्माओं का सम्मिलन होने से एक और एक मिलकर ग्यारह हो जाते हैं। सांसारिक उतार चढ़ाव के कारण जो प्रिय अप्रिय घटनाएँ घटित होती हैं, मनुष्य के मन पर उनकी प्रतिक्रिया रोष, क्रोध, क्षोभ, शोक, निराशा, भय, बेचैनी या घृणा के रूप में होती है अथवा हर्ष, आशा, उत्साह का नशा छा जाता है। कभी-कभी इन भले या बुरे उद्वेगों की मात्रा मस्तिष्क में बहुत अधिक भर जाती है और न सोचने लायक बातें सोची जाने लगती हैं। ऐसी अवस्था में मनुष्य अर्धविक्षिप्त हो जाता है और कुछ का कुछ कर बैठता है। ऐसे समय पर सच्चे मित्रों की उपस्थिति बड़ा महत्वपूर्ण कार्य करती है। मनुष्य अपने मन के भाव उस पर प्रकट कर देते हैं, अपनी मन की बातें उससे कह देता है।
यह कह देने से जी बड़ा हल्का हो जाता है और उद्योगों का आवेश शांत हो जाता है, जिसके सामने मन की हर एक कमज़ोरी प्रकट की जा सके और यह विश्वास रहे कि इन बातों को सुनकर वह न तो घृणा या उपहास करेगा और वह दूसरों पर उन बातों को प्रकट करेगा। ऐसे मित्र भाग्यवानों को ही प्राप्त होते हैं। मन की सारी व्यथाएँ जिसके सामने प्रकट की जा सकती हैं और व्यवहार योग्य समुचित सलाह जिससे प्राप्त हो सकती है, वह सच्चा मित्र है। ऐसे मित्रों का होना जीवन की एक बहुमूल्य सफलता कहना चाहिए। शीर्षक, मित्रता का उत्तरदायित्व। यूँ तो इस बनावट के युग में शिष्टाचार या स्वार्थ प्रयोजन के लिए साधारण परिचय और साधारण संबंधों को भी मित्रता कहते हैं। इस प्रकार कहने में कुछ विशेष हर्ज भी नहीं है, परंतु वास्तविक मित्रता दूसरी वस्तु है। आत्मीयता का दूसरा नाम मित्रता है। जैसा पति पत्नी में, माता पुत्र में, गुरु शिष्य में, भाई भाई में घनिष्ठ आत्मभाव होता है, वैसा ही अपना मन जिन दो मित्रों में हो उसे मित्रता कहते हैं। सच्चे मित्र अपने मित्र के हानि लाभ को अपने निजी हानि लाभ के समान देखते हैं। उसमें समान रूप से सुख दुख अनुभव करते हैं और समान रूप से प्रयत्नशील रहते हैं। जैसे अपनी समृद्धि में आनंद आता है, वैसी मित्र की समृद्धि में भी सच्चे मित्र को दिलचस्पी होती है। रामायण में मित्रता के संबंध में कहा गया है, जे न मित्र दुख हो ही दुखारी, तिनहि विलोकत पातक भारी, निज दुख गिरी समरज कर जाना, मित्र के रज दुख मेरु समाना। जिनके असमहति सहज न आई, ते शठ कत हठि करत मिताई। कुपथ निवारी सुपंथ चलावा, गुण प्रगटे अवगुण ही दुरावा। देत लेत मन शंक न धरई, बल अनुमान सदा हित करई। विपत्ति काल कर सतगुण नेहा, श्रुति कही संत मित्र गुण एहा। आगे का मृदु वचन बनाई, पीछे अनहित मन कटलाई। जाकर चित अहि गति राम भाई, अस कुमित्र परिहरे ही भलाई। मित्रता की स्थापना के साथ साथ एक भारी उत्तरदायित्व दोनों के सिर पर आ जाता है। वैसे पति पत्नी दोनों सम्मिलित उत्तरदायित्व को सिर पर उठाते हैं, वैसे ही मित्रता का भी एक सम्मिलित उत्तरदायित्व होता है। पुराने समय में मित्रता की स्थापना एक संस्कार रूप में की जाती थी। पगड़ी पलटना या टोपी पलटना उसका मुख्य चिन्ह था। दो मित्र आपस में अपनी पगड़ी या टोपी बदल लेते थे। इस कर्मकांड को गुरु दीक्षा या पाणी ग्रहण संस्कार जैसा पवित्र एवं जीवन भर निभाने योग्य समझा जाता था।
स्त्रियों में भी भाईली या सखी बनने के लिए चुनरी पलटने की प्रथा है। स्त्रियाँ आपस में अपनी चुनरी बदल लेती हैं और फिर जीवन भर भाईली, सखी या बहन का रिश्ता निभाती हैं। इस प्रकार के सच्चे दो चार मित्रों का होना बाजारू हज़ार मित्रों से बढ़कर है। बाजारू मित्रता में केवल उसी हद तक मैत्री रहती है जहाँ तक कि दोनों के स्वार्थ एक दूसरे से सधते हैं। इस पारस्परिक स्वार्थ साधना में तनिक सी ढील आते ही मित्रता ढीली पड़ जाती है और यदि वह स्वार्थ व्यापार टूट जाए तो आज की चहकती मित्रता कल साधारण परिचय मात्र रह जाती है। इस मित्रता को व्यापारिक सहयोगियों से कलापूर्ण मधुर व्यवहार कहा जा सकता है। परिस्थितियों ने, समान कार्यक्रम ने, स्वार्थ साधन ने जिन लोगों को आपस में मिला दिया है और वे चतुर या भावुक होने के कारण अपने सामयिक साथियों के साथ अच्छा, मीठा, उदार व्यवहार करते हैं तो यह सच्ची मित्रता नहीं, बाजारू मित्रता ही कही जाएगी, क्योंकि उस परिस्थिति, कार्यक्रम या व्यापार के न रहने पर मित्रता उस रूप में कदापि न रहेगी। परंतु सच्ची मित्रता में ऐसी बात नहीं है, क्योंकि वह स्वार्थ या परिस्थितियों के कारण नहीं, स्वाभाविक प्रेम के कारण स्थापित होती है और त्यागपूर्ण आत्मीयता की आधारशिला पर वह खड़ी होती है। स्वभाव की समानता मित्रता का मूल आधार है। कोई व्यक्ति शारीरिक दृष्टि से, जातीय दृष्टि से, आर्थिक दृष्टि से, विद्या की दृष्टि से असमान भले ही हो, पर जिनका स्वभाव एक सा है, मनोवृत्तियाँ, इच्छा और आकांक्षाओं में समता है, वे आपस में मित्र बन सकते हैं। जिनका अंतःकरण एक स्थान पर केंद्रीभूत न होगा, स्वभाव न मिलता होगा, उनकी मित्रता न तो सुदृढ़ हो सकेगी और न स्थायी। इसलिए मित्रता की स्थापना करते समय यह देख लेना चाहिए कि हमारे बीच में स्वाभाविक समानता है या नहीं, भीतरी वृत्तियाँ आपस में मिलती हैं या नहीं। यदि मिलती होंगी तो मैत्री सुदृढ़ हो सकती है। कई व्यक्ति कमजोर इच्छा शक्ति वाले होते हैं, उनके विचार एवं भाव ढीले ढाले होते हैं और प्रबल इच्छा शक्ति वालों के सामने वे झेप कर उनकी हाँ में हाँ मिलाने लगते हैं। ऐसे लोगों को बेपेंदी के लूटा कहते हैं, जो चाहे जिसके प्रभाव से प्रभावित हो जाते हैं। जिनको अपनी कोई स्वतंत्र मति नहीं, ऐसे लोगों की मित्रता को पलटा लेते भी देर नहीं लगती। ढीले स्वभाव के लोगों की मित्रता भी ढीली हो जाती है।
कोई कठिन अवसर सामने आ जाने पर उसकी परीक्षा की कसौटी पर खरा उतरना कठिन है। स्वभाव की समानता का आकर्षण दो मनुष्यों को खींचकर पास पास ले आता है। ऐसे मनुष्य कुछ समय पास पास रहें और उनमें मधुरता एवं उदारता का यदि बिल्कुल ही अभाव ना हो तो वे साधारणतः आपस में मित्र बन जाते हैं। जब एक दूसरे के स्वार्थों के किसी अंश में पूरक बनते हैं, एक से दूसरे को कुछ लाभ होता है तो यह मैत्री और भी घनी होने लगती है। परंतु पक्की मित्रता तब होती है जब एक दूसरे के चरित्र को विश्वसनीय मान लेते हैं। जब एक व्यक्ति को यह पता लगता है कि दूसरे व्यक्ति का भूतकाल का जीवन अविश्वस्त रहा है, उसने वचन भंग, विश्वासघात, छल, ठगी, धूर्तता एवं मायाचार किए हैं तो उसके संबंध में अविश्वास एवं संदेह उत्पन्न होता है। वह अब भी दूसरों के साथ ठगी एवं दगा फरेब का व्यवहार कर रहा है तो कोई अपने मतलब के लिए उससे कितना ही मीठा व्यवहार क्यों न कर ले, पर हृदय से उसका भरोसा नहीं कर सकता। उसके संबंध में सदा ही यह आशंका बनी रहती है कि अवसर पड़ने पर वह अपने साथ भी दगा फरेबी कर सकता है। जैसा दूसरों को धोखा दिया है, वैसा ही वह अपने को भी धोखा दे सकता है। ऐसे संदेहों के होते हुए सच्ची मैत्री कायम नहीं हो सकती। चोर, उठाईगिरी, गुंडे, जुआरी, नशेबाज आपस में मित्र जैसा व्यवहार करते देखे गए हैं, पर जरा सी बात पर उनमें बिगड़ जाती है। चरित्रवान, प्रतिज्ञा पूरी करने वाले, ईमानदार और खरे आदमियों के बीच समान स्वभाव के आधार पर जो मैत्री स्थापित होती है वह स्थायी होती है। ऐसे ही लोग एक दूसरे के लिए त्याग कर सकते हैं।